Hello Dear All, Welcome to our channel Smart Indian Model School Smart Indian Model School presents Smart Indian Edufun Classes Edufun Online Classes includes course studies of playgroup to class 12 Emotional and Communicational Skills, Happiness Classes and DIY Activities Okay student, अब अपने स्टुडी को और आगे लेके चलते हैं अब हम डिसकस करेंगे average speed Average speed क्या है? The average speed of a body is the total distance Traveled divided by time taken to cover the distance यानि अगर कोई भी body travel कर रही है तो उसके द्वारा उसने जितनी भी distance को travel की है अगर उसको हम divide करने है उसके total time taken से उस distance को cover करने में जितना उसने time लिया है तो हमको क्या मिल जाएगा? Average speed मिल जाएगा, ओके? So average speed का formula क्या होनेगा? Total distance traveled upon total time taken For example, suppose करो जैसे एक car है है ना? एक car which travel a distance of 100 km in 4 hour यानि कोई car है वो क्या कर रही है? 100 km distance travel कर रही है 4 hour में ठीक है? तो इसका मतलब यह थोड़ी ना है कि वो उसका average speed क्या हो जाएगा? 100 upon 4 यानि 25 km per hour 4 घंटे में कितना travel कर रही है? 100 km तो 1 hour में कितना travel करेगी? 25 km per hour लेकिन यहाँ पे 25 km per hour क्या है उसकी each उसकी average speed है? ऐसा नहीं है कि वो each प्रते एबरी hour में इस hour में वो कितना travel करेगी? 25 km ऐसा नहीं है? पहले hour में हो सकता है उसको रास्ता साफ मिल गया हो तो वो 30 km या 25 या हो सकता है 35 km कवर कर ले पहले hour में फिर रास्ते में कुछ प्रॉबलम आ गई हो तो वो थोड़ी दिर रुख गया हो ब्रेक कर लिया हो उसके बाद उसने उस hour में कितना distance travel किया? अबराल उसने फोर आवर में कितना distance travel किया? 100 km तो पर आवर में उसने कितना distance travel किया? 25 km तो यही क्या होती है? average speed क्या होती है? पर आवर speed होती है एक numerical problem है करें एक scooterist यानि कोई scooter चलाने वाला है कवर है distance 3 km in 5 minutes 3 km distance को कवर करता है 5 minutes में calculate is speed in centimeter per second and kilometer per hour तो कितना distance travel कर रहा है? 3 km अगर एक kilometer में कितने meter होती है? 1000 meter होती है तो इसको कितना होती है? 3 into 1000 से multiply कर देंगी कितना होती है? 3000 meter तो कि अगर मैं इसको meter को फिर से centimeter में convert करूँ तो 100 से और multiply करूँगा तो 1, 2, 3 और 100 से multiply कर देंगी कितना गया? centimeter होती है टाइम कितना ले रहा है? 5 minute टाइम कितना ले रहा है? 5 minute तो 5 minute हो जाएगा अगर इसको second में change करें तो 16 से multiply कर देंगी कितना हो जाएगा? 5 into 60 यानि 300 second हो जाएगा अगर hour में change करें इसको तो कितना हो जाएगा 5 मिनट है और एक मिनट में कितने और होंगे 1 अपन 60 यानि 60 एक आपन 60 मिनट होते हैं तो यह कितना हो जाएगा 5 अपन 60 और हो जाएगा अब simple है formula लगा यह answer लाइए को स्सक्राफ इतने संटिमेड् epidemi मिन पोच रहा था तो स्पीड इतने संटिमेड्र ट्रेवल था अपन जाएगा 36 किलमिटर पर ऑर इस था फैरे कि सिंपल है वो जाएगा उके झाल!